हेलो फ्रेंड्स, फ्राइ किचिन में आप सभी का स्वागत है इजी और टेस्टी रेसेपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब वीजिए और बैल आइगन को प्रेस करना ना भूली फ्रेंड्स, आज में आपके साथ सूजी से बने इंस्टेंट स्पाइसी टोस्टर केक की रेसेपी शेयर गरने वाली हूं इसे बनाना बहुती आसान है तो चलिए स्टार्ट करते हैं नाच्ता बनाने के लिए यहां हमने लिए है एक कटोरी सूजी और एक कटोरी खट्टी छाच यहां एक बाउर लिया है इसमें हम भी सूजी डाल देंगे अब हम इसमें थोड़ी-धोडी छाच एड्ड करते होए इसका बैटर तयार करेंगे इस तरह से थोड़ी से चाच हम और आड़ करेंगे हमारा बैटर थोड़ा ठेक है इसमें हम यह आदा घटोरी पानी आड़ करेंगे और मीडियम लिक्विड बैटर इसका तयार करेंगे देखिए हमारा बैटर एकदम रैड़ी है यह आप देख सकते अब हम बैटर को आदे घंटे के लिए धग कर रख देंगे ताकि हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए उसके बाद हम इसका नाश्टा बनाएंगे आदा घंटा हो चुका है हमारा बैटर भी एकदम तैयार है यह देखिया अब हम इसमें कुछ सब्जेया डालेंगे एक बारी कटा हूँआ टमाटर एक बारी कटा हूँआ प्यांज यह अब हम उपडर से इसमें डालेंगे हरा धनिया मैं कुछ मसाले डालेंगे हाफ टीस्पून डाल मिर्श पाउडर वन फोर टीस्पून काली मिर्श का पाउडर हाफ टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, हाफ टीस्पून नमक, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस तरह से, लीजी फ्रैंड्स, सभी मसाले और सब्जियां अच्छे से मिक्स हो चुकी है, यह आप देख सकते हैं, अब हम इसमें, हाफ टीस्पून इनो सॉल्ट डालेंगे, उसके बाद एक ही डारेक्शन में चलाते हैं, इस अच्छे से मिक्स करना है, इस तरह से, इनो सॉल्ट अच्छे से मिक्स हो चुका है, हमने यहाँ यह ग्यास टोस्टर लिया है, यह आप देख सकते हैं, अब हम इसे ओईल लगा के ग्रिस कर देंगे, इस तरह से, हमने गैस टोस्टर के सिर्फ एक ही पार्ट में ओईल लगा कर इसे ग्रिस कर दिया है, अब हम हमारा बैटर जो हमने बना के रखा है, उसे हम इसमें फिल करेंगे, इस तरह से, बैटर को हमें इसमें डालना है, यह देखिए, इस तरह से हमने सूजी का बैटर इसमें फिल कर दिया है अब हम गैस की तरफ चलते हैं यह देखिए फ्रैंड्स हमने यह गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखा है अब हम इसे इस तरह से बन कर देंगे देखिए मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे दुनुतरो से अच्छा ब्राउन होने तक सेखेंगे एक बार हम इसे चेक कर लिते हैं देखिए देखिए कितना अच्छा कलर हमारे नमकीन केक में आया है अब हम इस तरह से उपर से इस पर स्प्रिंकल कर देंगे ताकि यह अच्छा सा सिख जाए उपर से भी इस तरह से अब हम इसे बंद कर देंगे इस तरह से इस तरह से से पलड देंगे और इस सैट सब्सक्राइब प्लेट नियुकरते वच्छा से खेश नत्वी तरह सेमर्स नमकीन टोस्टर केक को निकालना है यह देखिए एकदम सावधानी से हमें निकालना ही है बहुत ही गरम है आप देख सकते हैं दोरों तरफ से कितना अच्छे से यह बेक हो चुगा है यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए फ्रेंड्स कितना पर्फेक्ट हमार नमकीन टोस्टर केक बना है यह देखिए आप दोनों तरफ से यह कितना अच्छा बेक हो चुका है यह देखिए बहुत ही ज्यादा गरम है यह देखिए फ्रेंट्स अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आये तो आप इस रेसिपी को एक बर घर पर जरू ट्राय करें मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें